हेलो दोस्तों, सेयर रेसीपी में आप सब का स्वागत है, आज हम बनाएंगे चावल का खीर, तो चलिए खीर बनानास दूद को बॉयल होने के लिए, गैस पर रख दी हूँ, और दूद बॉयल हो गया है, यहाँ पर मैंने एक लीटर दूद ले हूँ, दूद में उबाला ग दूद में चावल को डाल देंगे, चावल को धो कर मैंने पहले से ही रख दिये थे, आप चाहे तो किसी भी चावल का खीर बना सकते हैं, लेकिन छोटे दाने वाले चावल का खीर बहुत ही अच्छा बनता है, तो एक बार ज़रूर ट्राइब करें, तो तीन से चाल मिनट क लिए चावल को पबने देंगे, छोटे वाले कप से एक कप मैं चावल लिए हैं, बीच बीच में चलाते रहेंगे, आज हम इसमें चीनी डाल देंगे, जिस कप से मैंने चावल दिया था, उसी कप से चीनी लिए हैं, जितना चावल है उतना ही चीनी है, और चीनी को इसमें डाल देगे, छीनी आप अपने टेश्ट के एकारडिंग ले सकते हैं, यहाँ परे काज़ू कट करके रखी हूं, इसे भी डाल दे रही हूं, किसमस है, इलाइंची को फूट करके ले ले हूं, इसे भी डाल देगे अपने उसाब ड्राइफूट डाल सकते हैं और इसे अच्छे से चला देंगे चीनी डालने के बाद 2 मिनट और इसको पकाएंगे खीर बन गया है अब देख सकते हैं कितना अच्छा खीर बना है गैस को बंद करके और 10 मिनट के लिए इसे ठंदा होने देंगे उसके बाद हम ऐसे कहाओं देखने हैं हैं चैएस परकार से बनाया हूँ अभी पशंद आएगा एक बार जरूरस बनाए और खाई की राकाहिए इस परकार से आप भी जरूर बनाईए, बहुत ही टेस्टिव बनता है खीर, कितना गाढ़ा खीर बना है, अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए, तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, और कमेंट करना ना बोले, जिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में,